Hello everyone. Today I will discuss a new chapter of class 7, The Hare and the Tortoise. बच्चों, तुम तुम लोग इस कहानी को बहुत बेहतरीन तरीके से जानते होंगे कि किस तरीके से कछुआ और खरगोश में रेस हुआ करता था और इस रेस में जीता भी कौन था, तो कछुआ जीता था, क्योंकि लापरवाही के वजह से खरगोश सो जाता है और कछुआ धीरे-धीरे अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाता है। लेकिन ये जो स्टोरी तुम्हारे जो सामने है, एक्चुअली ये स्टोरी नहीं है, स्टोरी ही है, लेकिन उसे एक कविता में सजा करके तुम्हारे सामने प्रेजेंट किया गया है। लेकिन वो कहानी जो खरगोश सो गया, सो गया था और लापरवाही के वजह से वो क्या करता है, कछुआ रेस को जीत जाता है, विनिंग पॉइंट पे पहुंच जाता है। और ये जो कहानी जो तुम्हारे बुक में अभी प्रेजेंट टाइम में है, वो स्टोरी इस स्टोरी से बिल्कुल डिफरेंट है। तो डिफरेंट क्या है, तो हम लोग इसको डिस्कस करेंगे तो समझ में समझ पाएंगे कि वो स्टोरी और इस स्टोरी में क्या डिफरेंस है। इसमें भी कछुआ ही जीतेगा, लेकिन मज़ेदार बात यह है कि यहाँ पे कछुआ अपने दिमाग से जीतता है, अपने will power से जीतता है। तो हम लोग एक एक करके लाइन बाय लाइन डिस्कस करेंगे और आप लोग भी बुक को खोल करके आराम से समझिए, समझ बेहतरीन तरीके से आएगा, नो डाउट। पढ़ते हैं। You can't race me said Johnny the hare. यहाँ पे जॉनी कौन है? जॉनी खरगोश का एक नाम है। जॉनी कौन है? खरगोश का नाम है। तो कहता है, जॉनी कहता है क्या कि तुम मुझे रेस में नहीं हरा सकते। बिफोर you have started, जैसे ही तुम स्टार्ट करोगे मैं तुमसे पहले I will be there, मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा। देयर मतलब मैं डेस्टिनेशन में पहुँच जाऊँगा। और कैसे कैसे जाऊँगा डेस्टिनेशन पे? From the barley field to the farmer's barn and I will lick you Sammy fair and square. बोलता है क्या कि मैं बैरली फील्ड से, जौ के खेत से हो करके, किसान के खलिहान से हो करके, I will defeat you. Lick माने होता है डिफीट, मैं तुम्हें हरा दूंगा, मैं तुम्हें हरा दूंगा, डिफीट कर दूंगा। सैमी, सैमी कौन है यहाँ पे? सैमी टॉर्टोराइज का नाम है, यानी कछुआ का नाम यहाँ पे सैमी है। और बोलता है क्या कि मैं फेयर तरीके से, पूरे साफ तरीके से, न्यायपूर्ण तरीके से मैं तुम्हें हरा दूंगा। इस बात को कौन बोलता है? इस बात को जॉनी बोलता है, मतलब खरगोश कहता है। सैमी बेचारा समझ जाता है। सैमी क्या बोलता है? सैमी the tortoise said, कहता है कि ठीक है, वेट, चलो इंतज़ार करते हैं और देखते हैं कौन जीतता है। ये कह करके वो क्या करता है, सैमी अपने वापस आता है। अवे ही क्रॉल्ड, मतलब ये बात कहता है, कौन सा बात कहता है, वेट एंड सी कहता है और आगे बढ़ जाता है। क्रॉल्ड मतलब होता है धीरे धीरे चलना, जैसे कछुआ धीरे धीरे चलता है, कछुआ क्या करता है, धीरे धीरे चलता है, तो उसको क्रॉल्ड कहते हैं। तो धीरे धीरे चल चल के चल चल करके अपने फैमिली के पास आया, मतलब उसका जो परिवार था वो अपने परिवार के पास आया। उसके परिवार में कौन कौन है, तीन मेंबर है, यानी कि हो सकता है हम कह सकते हो कि उसके तीन लड़के हों, ये कह सकते हैं। पहला लड़का क्लैरेंस, दूसरा क्रीपर और थर्ड एक है मार्माड्यूक। ये तीन उसके बेटे कह दो। और ये तीनों की खास बात ये थी कि they were alike as like could be. इसका मतलब है कि वो तीनों एक जैसा ही दिख रहा था। किसके जैसा? सैमी के जैसा। सैमी के जैसा तीनों दिख रहा है, यानी कि चारों का शक्ल एक ही जैसा था। किसका? सैमी का और सैमी का। और यहाँ पे देख लो एक सेकेंड, हाँ, सैमी, क्लैरेंस, क्रीपर और मार्माड्यूक, ये चारों का चेहरा बिल्कुल सेम था। क्या लिखा हुआ है? As they were alike as like could be, यानी कि वो एक रूप में, एक समान में वो लोग थे। I have, आगे line, I have entered me lads, वो अपने आकर के कहता है क्या कि अपने परिवार में आकर के कहता है क्या कि मैंने हिस्सा लिया है। कहाँ लिया है एक हिस्सा? स्पीचलेस केस में, मतलब एक दौड़ में, एक लंबी दौड़ में मैंने क्या किया, एक हिस्सा लिया है। लेकिन I can't leap over the land apace, लेकिन वो कहता है क्या, सैमी कहता है अपने बेटे से कहता है कि मैं, लेकिन मैं तो वो लीप नहीं कर सकता, छलांग तेज़ी से नहीं लगा सकता, तेज़ी से दौड़ नहीं सकता। अपेस माने होता है तीव्र गति से। But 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 if four of us run, लेकिन अगर हम लोग चारों मिल करके इस दौड़ में दौड़ते हैं तो चारों मिलकर, चारों एक साथ नहीं दौड़ेंगे। डिस्गाइज्ड एज वन, डिस्गाइज मतलब हम लोग तो चारों एक ही तरह से देखते हैं, तो हम लोग क्यों ना चारों एक हो जाएं और उन लोगों को भ्रम कर दें। डिस्गाइज माने होता है भ्रम कर देना, भ्रम पैदा कर देना। I guess, तो मेरा ये उम्मीद है, सैमी कहता है कि अगर चारों मिल, चारों अगर हम लोग एक हो जाएं तो शायद मेरा ये अनुमान है कि I can win the jolly old race. Jolly मतलब होता है ये जो, ये जो मज़ेदार जो गेम जो होगा, ये मज़ेदार जो कंपटीशन होगा, वो इस रेस को हम लोग आसानी से जीत पाएंगे।
बस क्या था प्लान। अब प्लान का सेटलमेंट होता है यहाँ पे। प्लान में सबसे पहले प्लान समझाता है किसको, क्लेरेंस को। क्लेरेंस, शामी कहता है Clarence you hide by the green duck pond, तुम जाकर छिप जाओ कहाँ पे, जहाँ पे ग्रीन, ग्रीन डक पॉन्ड के पीछे जाकर के एक तालाब है, तालाब के पास में जाकर के एक ग्रीन पॉन्ड, वहाँ पे जाके छिप जाओ। किसको कह दिया, क्लेरेंस को। अब क्रीपर को, क्रीपर को कहता है कि तुम जाकर के एक माइल दूर पे जाकर के पिगिस्टी, पिगिस्टी मतलब होता है सुअर का खुबाड़, जहाँ पे सुअर को रखा जाता है, शेड किया जाता है, तो तुम जाकर के एक माइल की दूरी पे जा कर के पिगिस्टी में, पिगिस्टी की तरफ छुप कर, जहाँ पे सुअर के खुबार है तुम वहाँ जाकर छिप जाओ। तो दो आदमी का प्लान हो गया। तीसरा में the starting line you barely took in just the place for you, Marmaduke. अब मार्माड्यूक का कहाँ पर बोलता है, कहाँ पर छुप जाओ, बोलता है क्या कि जहाँ पे स्टार्टिंग लाइन, स्टार्टिंग लाइन का मतलब होता है जहाँ से रेस, जहाँ से रेस, जैसे कि रेस का लाइन ही है, यहाँ पे टॉटोराइज होगा, यहाँ पे खरगोश होगा सपोज that, अब दोनों यहाँ से दौड़ना शुरू करेंगे, ठीक है। तो ये इस लाइन को कहते हैं स्टार्टिंग लाइन, ठीक है। तो स्टार्टिंग लाइन पे जा कर के तुम क्या हो जाना, बेयरली स्टॉक, वहाँ पे जहाँ पे स्टार्टिंग लाइन है, जौ की खेती का जो बोरा रखा गया होगा, तुम वहाँ पे जा जाना मार्माड्यूक। तो मार्माड्यूक किस रूप में जाएगा, मार्माड्यूक जाएगा सैमी बन करके। मार्माड्यूक किस रूप में जाएगा, सैमी बनकर जाएगा, क्योंकि रेस में उन लोगों को ये नहीं पता है कि मार्माड्यूक खड़ा है या सैमी खड़ा है। यानी कि जो रेस जो शुरू होगा तो टॉटोराइज के जगह पे कौन खड़ा होगा, टॉटोराइज के जगह पे सैमी खड़ा होगा। टॉटोराइज के जगह, टॉटोराइज के जगह पे खड़ा कौन होगा, यहाँ पे सैमी खड़ा होगा, और यहाँ पे कौन खड़ा होगा, हेयर खड़ा होगा। क्लियर? तो ये प्लानिंग सब में हो गया। एंड और क्या बोलता है, एंड मी, और मैं कहाँ खड़ा रहूँगा, मैं वहाँ खड़ा रहूँगा। यहाँ पे मैं कौन बोल रहा है, यहाँ पे मैं सैमी है, यहाँ पे मैं कौन है, यहाँ पे मैं सैमी है। और सैमी बोलता है कि मैं कहाँ पर छुपा रहूँगा, आई हाइड, मैं वहाँ छिपा रहूँगा जहाँ पर where I will be needed most, जहाँ पे अब एकदम रेस जीतने के कगार पर जब आ जाएगा वहाँ पे, and are nose of half, जहाँ पे जीतना अब एकदम नज़दीक आ जाएगा। विनिंग पोस्ट, विनिंग पोस्ट का मतलब जो रेड रिबन जो लगा रहता है, रेड रिबन लगा रहता है, अगर उसको क्रॉस करते हैं तो मैच जीत जाएंगे। तो मैं वहाँ पे जाकर छिपा रहूँगा। कौन, शैमी।
अब यहाँ पे मार्मा, मार्म यहाँ पे शॉर्ट नेम लिखा हुआ है किसका, मार्माड्यूक का। तो Marm and Johnny lined up. अब लाइंड अप का मतलब हो गया रेस का ये लाइन है, यहाँ पे दो टॉटोराइज हो गए और यहाँ पे हेयर। तो अब ये लाइन अप, लाइन अप अब स्टार्ट हो गया। This race said Johnny, अब कहता है क्या जॉनी, जॉनी मतलब खरगोश कहता है यह रेस तो क्या है एक तरह का, जब क्या लिखा हुआ है is really a farce, बहुत ये एक अजीब है ये रेस, कोई अगर सुनेगा भी तो इसका मजाक उड़ाएगा कि खरगोश से टक्कर ले रहा है कौन, एक मामूली कछुआ जो धीरे धीरे चलता है। तो ये एक मजाक का पात्र हो सकता है अगर लोग इसे सुने तो, फार्स करेगा। तो उसी को और थोड़ा चिढ़ाते हुए, किसको चिढ़ाते हुए कहता है खरगोश, चिढ़ाते हुए कहता है कि तुम आगे बढ़ो, रेस तो शुरू हो गई, तुम अब आगे बढ़ो, मैं क्या करूँगा, मैं गेहूँ कुछ ले लेता हूँ और गेहूँ को मैं अपने खेत में बोते हुए आऊँगा। The wheat I सॉ, मैं कुछ गेहूँ ले लेता हूँ और उसे सॉ करूँगा, रोपूँगा, और गेहूँ को कहाँ ले लेता है, अपने बैग में ले लेता है। और will be ready to cut by time you pass, और तुम तो इतना धीरे धीरे लौटोगे कि जब तुम विनिंग पॉइंट से जब तुम लौटोगे ना, तब तक मेरा गेहूँ पक जाएगा। ये एक तरह का कमेंट है, ये एक कमेंट करता है कि मैं तेज़ी से जाऊँगा, अपने खेत में गेहूँ के बीज को डाल दूँगा, और तुम जब वहाँ से रिटर्न होगे, विनिंग पोस्ट से जब रिटर्न होगे, तब तक मेरा गेहूँ कटने के काबिल हो जाएगा। ये एक तरह का क्या है, कमेंट है। अब देखो आगे क्या होता है, बैंग होता है। बैंग मतलब एक, एक आवाज़ आती है, जैसे रेस शुरू होता है तो ऐसे काउंट किया जाता है ना, वन टू थ्री या थ्री टू वन, या कहीं कहीं पे पिस्टल का इस्तेमाल किया जाता है, पिस्टल से आ, कुछ आवाज़ निकाली जाती है। तो बैंग माने एक तरह का बैंग हुआ, आवाज़ आई, और they are, they are off, अब वे लोग ऑफ हो गए। The hare at a bound, अब जो हेयर, अब क्या, जैसे ही आवाज़ सुना हेयर एकदम बाउंड हो गया, मतलब कूदना शुरू कर दिया। कैसे, रॉकेट की तरह, रॉकेट की तरह, रॉकेट की स्पीड की तरह वो क्या हो गया, ज़मीन पे कूदने लगा, कूद कूद के चलने लगा। And when, when, when he skirted, लेकिन जब वो कहाँ पहुँचा, जहाँ पे वो ग्रीन डक पॉन्ड के किनारे पे पहुँचता है, the tortoise was only a yard behind.
तो क्या देखता है यहाँ पे, यहाँ पे क्या देखा कि खरगोश जब ग्रीन पॉन्ड के किनारे पहुँचता है तो थोड़ा सा पीछे सर झुका हटा करके पीछे घुमा करके देखता है कि यहाँ पे तो ऑलरेडी पहुँचा हुआ है। कौन पहुँचा हुआ है? टॉर्टोराइज पहुँचा हुआ है। तो यहाँ पे कौन टॉर्टोराइज है? तुम लोगों को पता होना चाहिए कि ग्रीन पॉन्ड के सामने कौन सा टॉर्टोराइज था। वहाँ पे क्लेरेंस था। कौन सा था? वहाँ पे क्लेरेंस टॉर्टोराइज था। ये एक भ्रम पैदा करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे ये प्लानिंग पहले से ही सेट था कि जब टॉर्टोराइज ग्रीन पॉन्ड को पार करेगा, ग्रीन डक पॉइंट को जब पार करेगा तो तुम वहाँ से निकल करके क्या करना, निकल जाना। तो अब वहाँ पे कौन था? क्लेरेंस है। क्लियर? ये बात समझ में आ गई? आगे अब तो टॉर्टोराइज कहाँ था? बस मुश्किल से एक यार्ड, एक, एक यार्ड की दूरी पीछे पे वो था। आगे देखो, and when he came the old pigsty, when माने when he माने कौन, जब खरगोश कहाँ पहुँचा, पिगिस्टी में पहुँचा, they were almost neck to neck. तो वहाँ पर जाकर के देखता है कि भाई वो, और पिगिस्टी पे कौन था, क्रीपर था। तो देखता है क्या कि अरे ये इसको क्या हो गया, आखिर ये कछुआ, ये टॉटोराज इतना स्पीड कैसे दौड़ रहा है, वो भी अब कैसे दौड़ रहा है, neck to neck. Neck to neck का मतलब होता है एकदम बराबरी में चलना। ओ माय पुअर जॉनी, ओह अब अपने आप को बोलता है क्या कि ओ poor Johnny the hare his field half sown. अब क्या होता है, अब वो अपने, एक सेकेंड, अब वो क्या करता है, क्या क्या हुआ यहाँ पे देखें, they were almost neck to neck, oh neck to my. अब देखा कि भाई खरगोश और कछुआ दोनों एक ही बराबरी पर चलते हुए आ रहे हैं। पुअर जॉनी, बेचारा जॉनी, वो खरगोश अब करे तो क्या, his field half Shawn, अपने खेतों को तो आधा वो क्या किया था, बो दिया था, शॉन कर दिया था। वो क्या बो रहा था, वो गेहूँ को बो रहा था, आधा बो चुका था। अब क्या, अब तो जब देखा कि टॉर्टोराइज अब उसके बराबरी में आ गया तो वो क्या करता है, थ्री ऑफ कर देता है। अपने बैग में जो गेहूँ को जो बो रहा था उसको वो फेंक देता है और कंटिन्यूड अलोन, और लगातार अकेला स्पीड में दौड़ता है, यानी कि ड्रूपिंग करता है। ड्रूपिंग का मतलब होता है एकदम उदास हो जाता है कि भाई अब तो एकदम इज्जत की बात आ गई, नहीं तो हारना तय है। तो वो ड्रूपिंग हो जाता है, उदास हो जाता है और सब कुछ छोड़ करके वो स्पीड में भागता है। कैसे भागता है? स्टूपिंग। स्टूपिंग का मतलब होता है आगे की तरफ एकदम पूरा बल लगा करके, और कभी-कभी जब बल ज़्यादा लग जाता है, थकावट हो जाती है, तो कहीं-कहीं पे वो रुकता भी है, पफिंग करता है, हाँफता है।
हाँफता है और टेरिबली ब्लोन, और बहुत तेज़ी से वो ब्लोन करता है, जिसके वजह से अब क्या हुआ, ten yard, ten yards from the tape. अब जो टेप, टेप यहाँ पर क्या बोला गया, जो रेड कलर का जो रिबन जो लगाया जाता है, जो इसको क्रॉस करेगा तो वो विनर हो जाएगा, वो विनर कहलाएगा, ठीक है। तो अब मुश्किल से टेन यार्ड, अब टेन यार्ड की दूरी पर वो आ गया, ठीक है। ही ग्रू, अब थोड़ा सा वो बोल्ड होता है और पीछे की तरफ देखता है तो देखता है क्या है, फिर थोड़ा पीछे की तरफ अगर वो देखता है, स-, अ, कंधे को घुमा करके देखता है तो ओह, उसे पता चलता है कि अब मुश्किल से डेस्टिनेशन जो पॉइंट है, जो विनिंग जो पोस्ट है, अब वो टेन यार्ड की दूरी पर है, अब तो हम जल्दी पहुंच ही जाएंगे। इस बात को, इस बात को कौन बोलता है? इस बात को हेयर बोलता है। लेकिन वहाँ पे कौन है ऑलरेडी? स्टार्टिंग में क्या बोला था सैमी, क्या बोला था कि मैं वहाँ रहूँगा जहाँ पे मुझे ज़रूरत है, यानी कि वो ऑलरेडी विनिंग पॉइंट पे जाके छुपा हुआ है। यहाँ पे देखो इस लाइन पे पता चल जाएगा, सैम मतलब शॉर्ट में Sammy, Sam are you there, कौन बोला, क्या तुम वहाँ हो? सैड जॉनी, जॉनी कहता है, जॉनी यानी कि खरगोश कहता है कि अरे तुम यहाँ पे कैसे? I have won said the tortoise in front. अब यहाँ पर टॉर्टोइज क्या कहता है कि मैंने तुम्हें पहले ही कह दिया था ना कि मैं इस मैच को, इस गेम को, इस कंपटीशन को मैं आराम से मैं जीत सकता हूँ, and I am already here, और मैं देखो तुमसे पहले यहाँ मैं पहुँच चुका हूँ। फार्मर जो वहाँ किसान थे, जो दोस्त थे, वो क्या करते हैं, होल्डिंग करते हैं। होल्डिंग माने पकड़ते हैं टैप को, माने जो फार्मर यहाँ पे हो, यहाँ पे फ्रेंड है, वो क्या किया, टैप को पकड़ा हुआ है दोनों, वे माने जो रेड कलर का जो रिबन होता है वो पकड़ा हुआ है। And there was Sammy all bowing and scrap, सारे लोग जो है सैमी <coughs> सैमी को स्वागत करते हैं, ऑनर करते हैं, तालियां बजाते हैं। His head, his head held high, उसके जो सर है वो ऊंचा हो जाता है और उसके आंखों में वाटर शॉक वो in the eye for Johnny, और जॉनी के आंखों में एक शर्मिंदगी का पर्दा उभर जाता है, लग जाता है और अपने मुंह को खोले हुए अवाक रहता है, मुंह को खोले हुए अवाक रहता है कि आखिर ये हुआ तो कैसे हुआ, कैसे वो जीत गया। अब उसको अपने आप में गिल्टी हो रहा है, एक तरह का बेइज्जती, एक तरह का ह्यूमिलिएशन कह सकते हैं, ये उसको फील हो रहा है कि हम हारे हैं तो किससे हारे हैं, एक मामूली रेंगने वाले प्राणी से हारे हैं।
अब आगे, well done said the farmer. वहाँ का फार्मर कहते हैं कि बहुत अच्छा, बहुत ही शानदार। एंड now me thank, अब मुझे, मुझे मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से कि it's proper to offer you eat and drink, मेरे तरफ से चलो कुछ नाश्ता पानी कुछ पिया जाए। ये ऑफ़र कौन करता है? फार्मर ऑफ़र करता है। और कहता है क्या कि will you join me both, क्या आप लोग, क्या किससे कहता है? खरगोश से कहता है कि क्या तुम भी ज्वाइन करोगे हम लोग के साथ में? कहता है no with an oath. Oath माने होता है गुस्सा से, गुस्सा से कहता है कि नहीं मैं तुम्हारे पार्टी को नहीं ज्वाइन करूँगा। कौन कहता है? शायद जॉनी the hare, खरगोश कहता है। और घर चला जाता है। घर कैसे चला जाता है? स्लिंग करके। स्लिंग का मतलब क्या होता है? स्लिंग का मतलब होता है यहाँ पे चुपके से, माने अब शर्मिंदगी से वो चुपके से वो अपने घर में वापस चला जाता है। बट लेटर ही फार्म, लेकिन थोड़ी, लेकिन जब वो, वो अपने फार्म की तरफ में आता है, लौटता है, अपने घर की तरफ जब लौटता है तो वो पूरा हॉबल्ड हो जाता है, लंगड़ाता है। क्यों? क्योंकि वो तो बहुत तेज़ी से दौड़ा, तो इतना तेज़ी से दौड़ा कि उसके लिम्स में दर्द हो गए और उसमें एक लंगड़ापन आ गया, मतलब पैर दर्द होने लगा उसके, उसके जो ब्रेन है वो फडल्ड होने लगे। फडल्ड का मतलब यहाँ पे कह सकते हैं क्या? फडल्ड का मतलब उसका जो दिमाग है पूरे तरीके से पजल्ड हो गया कि आखिर ये हुआ तो कैसे हुआ। क्यों? क्योंकि वो जब वो स्पीड में आगे निकल जाता था, पीछे मुड़ के देखता था तो पीछे, फिर जब वो आगे बढ़ता या थोड़ा और आगे बढ़ता तो देखता था कि नेक टू नेक आ गया, तो आखिर इतना स्पीड में दौड़ा क्या ये तो। लेकिन गेम था किसका? ये गेम था उस टॉर्टोराइज का, लेकिन ये गेम तो वो समझ नहीं पाया। तो यही इसीलिए कहता है कि उसका दिमाग जो है एकदम फडल्ड है, पजल्ड है। किसका? टॉर्टोराइज का। एज ही पियर्ड, अब जैसे ही वो पियर्ड करता है, झांकता है, कहाँ खिड़की से झांकता है, तो वो बैबल्ड होता है। बैबल्ड का मतलब होता है बड़बड़ाता है। किसके प्रति? वही इंसिडेंट को याद करके वो बड़बड़ाता है और बैबल्ड होता है, बुदबुदाता है। क्या बुदबुदाता है कि फोर सैमी, क्या देखा? खिड़की से झांक के देखता है तो क्या देखता है? अरे ये क्या, मैं, मुझे तो एक सैमी याद है, यानी कि एक टॉर्टोराइज पता है, लेकिन यहाँ पे तो चार चार सैमी है। और शिपिंग the T, और चार चार सैमी चाय पी रहा है। ये चीज़ देख करके वो स्ट्राइक हो जाता है और उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है और बोलता है कि अरे मैं इतना बुरी तरीके से हार गया कि मुझे तो अब चार चार सैमी दिख रहे हैं।
बात आई क्लियर? एक्चुअली रियल में तो चार ही सेमी था, लेकिन अब यहाँ पे जो खरगोश है वो सोचता है कि मैं इतना पजल्ड हो गया हूँ, मैं इतना थक गया हूँ, मेरी आंखें भी अब शायद धुंधली हो गई है कि मैं एक सेमी की जगह पे, मैं एक सेमी के जगह पे अब कितने सेमी को देख रहा हूँ? चार। लेकिन ये बात तो सच है, वो चार तो देख रहा है, लेकिन यहाँ पे खरगोश क्या सोच रहा है कि शायद मेरे अंदर ये ये हार का ही ये एक नतीजा है कि मैं एक को मैं चार देख रहा हूँ, ये मेरे अंदर कमी आ गई है। तो स्टूडेंट I hope ये लेसन समझ में आया होगा और इन्जॉय करोगे कि किस तरह से वो कहानी इस कहानी से डिफरेंट है। Okay, thank you, thank you very much.